हेवलो एब्रीवन तो स्वागत हैं आपका अपने चनल रीना एजुकेशन पर और हम लेकर आए हैं कुछ फ्रेजल वर्ब आज हमारी फ्रेजल वर्ड टी से बनने वाले फ्रेजल वर्ड है तो हमारा पहला है टॉल बैक टू तो यह टॉल की जिए टॉक होगा टॉक बैक पिरा दूसरा टॉक संबडी डाउन होता है मुह बंद कर देना टॉक ओवर यह राउंड होता है समझा लेना या अपनी बात मनवा लेना टेक आफ्टर होता है समान होना या सद्रस दिखना टेक आफ्टर टेक बैक टेक अवे फ्रॉम टेक आफ्टर टेक अवे फ्रॉम टेक अवे फ्रॉम होता है कम करना या कम जोर करना घटाना टेक बैक टेक बैक होता है बापस ले लेना टेक ओफ टेक ओफ होता है उडान भरना टेक डाउन लिख लेना टेक डाउन लिख लेना टेक इन घर में जगा द टेक ओफ उतारना या हटाना टेक ओफ टेक संबडी संथिंग ओन टेक संबडी या संथिक ओन होता जिम्मेदार होना या जिम्मेदारी ग्रहन करना टेक संथिंग आउट होता है दूर करना निकालना टेक ओवर टेक ओवर होता है उत्तरदायत लेना टेक ओवर टेक टू आकरशित होना या पसंद करना या टेक टू नियामित सुरू करना टेक अप उठाना टेक अप विद के बारे में लिखना या बोलना टेक अप विद टेक अपार्ट फाल कर टुक्ड़ टुक्ड़ कर देना टेक अपार्ट टियर अवे फ्रॉम टियर अवे फ्रॉम हटना या कोई काम करना बंद कर देना tear down tear down पूरी तरह बरबाद कर देना tear up टुकडे कर देना tear up टुकडे कर देना toil apart tell apart अंतर करना और tell from भी क्या होता है अंतर करना tell of डाटना फटकारना tell of think back think back गुजरी हुए चीजों को याद करना think back think of think of विचार करना think something out साबधानी पूर्बख सोचकर योजना बनाना something about think something think something over निरने लेने से पहले साबधानी पूर्बख विचार करना think something over होता है think throw प्रभावों या नतीजों पर विचार करना think throw think about जाचना या विचार करना think up think up होता है सोच निकालना think up क्या होता है सोच निकालना throw थ्रो अबाउट throw अबाउट होता है फैल देना या विखेर देना throw अबाउट throw अबे मूर्खता या असाबधानी के कारण खो देना throw अबे throw in बिना मूल ले भड़ोत्री के कुछ अत्रिक्त चीज की आपूर्ती करना throw in throw off throw off होता है छुटकारा पाने में सफल होना throw off two throw one over two throw one over साथ छोड़ देना या त्याग देना throw out अनयास बोल देना throw out अनयास बोल देना throw somebody over संबन्ध विक्षेत कर देना या त्याग देना throw somebody over throw up अचानक त्याग पत्र देना throw up Touch up होता है तस्वीर लेक आधी को बहतर करने के लिए थोड़ा बहुत परिवर्थन करना Touch on upon लेक करना या थोड़ा सा प्रकास डालना Try on वस्तर आधी को आजमा कर देखना Try on Try out की परिख्षा लेना Try out Trumble down गिर जाना Trumble over लुड़क परना या गिर परना Turn against दुस्मन बन जाना Turn away नोकरी से निकाल देना या हटा देना Turn back लोटना या बापस कर देना Turn back Turn off दिसा बदलना Turn on निर्भर करना Turn out निकाल बाहर करना Turn out सिद्ध होना Turn over लुड़कना या लुड़काना Turn to की ओर मुड़ना या उन्भुक होना या सहायता मांगना Turn to Turn up उपस्तित होना और Turn upon आश्रित होना किसी पर आश्रित होना Turn upon Turn up उपस्तित होना तो फ्रेंड ये हमने कुछ देखे T से बनने वाले फ्रेजर अब देखतें U से बनने वाले फ्रेजर वर तो Use up उपभोग करना Use up उपभोग करना और User in नई चीज का प्रारम होना User in Bouch for Bouch for होता है किसी काम के लिए जिम्मेदार होना Vote down मतदान के दौरा हराना Vote down किसी को हराना क्या होता है? Vote down अब देखते हैं अपने डबलू से बनने वाले फ्रेजर वर बैट, एवाउट या अराउंड Wait, एवाउट या अराउंड किसी से मलने, मिलने से पूर्व बिना मतलब के बहुत समय गुजार देना क्या होता है? Wait about Wait on नोकरी के रूप में सेवा करना नोकर के रूप में सेवा करना Wait on Wait up सजग रहना और Wait upon इतजार करना या सेवा में प्रस्तुत होना Wake up जागना या जगाना Wake up to खोस पे आना या चौक उठना Walk away from आसानी से छोड़ देना या नस्ट कर देना Walk into Walk into फस जाना Walk in on Walk in on परिसान करना Walk off छोड़ना अलग होना पीछा छोड़ना Walk up with बिना पूछे ले लेना या चुरा लेना Walk up Walk out हर्ताल पर चले जाना Walk up पहुँचना Was away off या आउट धो कर हटाना Was something down धो डालना Was up वर्तन आदिर माजना Watch for के वारे में साबधान रहना Watch out साबधान रहना सतर्क रहना Watch over देखरेक करना रक्षा करना Wave aside दरकिनार करना या खारिश करना Wave down हाथ दिखा कर गाड़ी रोकना Wave off विदा करना Wind down बंद करना Wind up समापन करना या होना Wind up Wipe away off फोंच कर हटाना Wipe out अस्तित्व मिटा देना Wipe up किसी चीज से या धूल आदी को कपड़े से हटा देना Wipe up अच्छी तरह पहुंचना Work away 8 कार जारी रखना Work away 8 Work off चुटकारा पाना या गुस्ता या परिसानी पर कौब उपाना Work off Work on upon प्रभावित होना या उत्तेजित करना Work out हल करना Work up भड़काना या उत्तेजित करना क्या होता है Work up Write down as के रूप में वर्डन करना Write down लिखना Write out सविस्तार लिखना Write out Write up प्रकासन के लिए काम करना या लेखक का काम करना Write up बाई से बनने वाले कुछ फ्रेजल वर्व देखते हैं Yarn 4 तीब्र लाल सा रखना Yarn 4 Yell out तेज आवाज में चिलाना और आज का हमारा लास्ट फ्रेजल वर्व है Jip throw Jip throw होता है किसी चीज को बहुत तेजी से करना या पढ़ना क्या होता Jip throw तो फ्रेज़ ये हमने कुछ फ्रेजल वर्व देखे थे अपने तो मिलते हैं अपनी वीडियो में अगले कुछ और वुक्याब लेकर तब तक बने रहें चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जज़ ज़्यादा शेयर करें थैंक्स पोर वाशिंग